असलाम ओलेकुम डियर स्टूडेंट्स वेलकम टू एक्टिव लेनर्स पॉइंट ये वीडियो है स्टैंड़र्ट फोर्ड के लिए सेमी इंग्लिश उर्दू चैप्टर नमबर 3 स्टोरेज ओफ वाटर Dear students, let's solve the questions of lesson number 3 storage of water आज के वीडियो में हम 3rd chapter storage of water के questions solve करेंगे Are you ready? Let's start Question number 1 है Answer in short Why should we store water? हम पानी को क्यों स्टोर करके जमा करके रखते हैं आंसर है आल दवाटर वी गेट कमस फॉर रही जाएं दे रही जाएं लाश फॉर थी और मन्थ फॉर्श को पता है कि हम पानी इस्ते माल करते हैं वहां से हमें मिलता है बारिश से और बारिश को जो महिना होता है वो तीन महिने चार महिने बारिश होती है या उससे भी कम अगर हम, if we do not store water अगर हम water को store नहीं करेंगे वीविल यूट है वेज़ेंगे व्हेन पानी को स्टोर करके रखना जरूरी है पुराने तरीखे से किस तरह वाटर सेफ किया जाता था पहले जो है अंडरग्राउंड टैंक्स बनाई जाती थी पानी के टांकिया बनाई जाती थी मतकों में बड़े बड़े और वेल्स मिन्स कुओं में पानी स्टोर किया जाता था question number 3 है what is dam built on dam किसके बनाई जाते the most important of all recent water storage is the dam आज कल डैं में ही पानी को स्टोर किया जाता है dam made it possible to store huge quantities of water dam के जरिये बहुत सारा पानी हम स्टोर करके रखते हैं dams are built across by dry valleys with small streams create a storage area of water that it transported from anywhere a dam is also built on a river अगर अब dam जो बनाया जाता है तो जादा पानी उसमें हम सेफ करके स्टोर करके रखते हैं जो ऐसी valleys जो dry हो जाती है सूख जाती है small streams में dams बनाया जाते हैं और dams के जरिये पानी दर से उधर ट्रांसपोर्ट भी किया जाता है और जो rivers है उधर भी dams बनाया जाते हैं अगर आपने जाइकवारी dam pattern का देखा होगा तो आपको समझ में आ जाएगा कुछ नमबर 4 है what must we keep in mind while using water water को use करते वक्त हमें अपने जहन में क्या रखना चाहिए मतलब क्या सोचना चाहिए answer while using water we must keep in mind that water is a natural resource all living things need water if we do not store water we will not have enough water for our needs कभी भी पाने इस्तेमाल करते वक्त ये सोचना चाहिए कि water एक natural resource है और हर living thing को पानी जरूरी है अगर हम इसको store नहीं करेंगे तो हमें पानी नहीं मिलेगा understood question number 5 है what is water pollution इसका answer है waste water from houses, factories get mixed in river, lakes, ground water and polluted them water pollution means the contamination of water bodies mostly done by human activities देखिए जो waste water होता है houses का, factories का वो mix हो जाता है rivers में, lakes में, ground water में उसको polluted करता है आलूदा कर देता है water pollution means contamination of water bodies mostly done by human activities तो जादा तर जो humans है वो पानी को अलूदा करती है यानि कि हम लोग understood question B है how can water be saved in places with water shortage suggest what can be done जहाँ पानी का shortage है पानी कम है तो वहाँ पर आप इस तरह से पानी को store करोंगे answer है in places with water storage water can be saved by storing water in tanks receiver understood तो टैंक वगएर में पानी को जमा करके store करके रख सकते है question number C है what good habits must we cultivate in order to use water economically हमें पानी को अच्छे से यूज़ करने के लिए कौन सी good habits अपना नहीं चाहिए answer है the following good habits can be cultivate to use water economically first time when we brush our teeth this time please close the tap second use water only when it's needs third do not play with water fourth don't waste water heavily understood तो पानी को वेस्ट करना नहीं चाहिए ब्रेश करते वक्त दूसरे काम करते वक्त पानी का जुनल है वो बन कर देना चाहिए जब ज़रा तो तभी पानी यूज़ करना चाहिए पानी से नहीं खेलना चाहिए और पानी को जादा तर वेस्ट नहीं करना चाहिए understood इसके लावा fifth है close the tap when not in use जब अगर आप यूज़ नहीं कर रहे हो पानी तो tap बन कर देना चाहिए हम इस तरह से पानी को सेफ कर सकते है वेस्ट होने से बचा सकते है तो उमीद करती हूँ आपको अच्छे से समझ में आया होगा तो वीडियो अगर पसंद आईए तो वीडियो को लाइक कीजिए और अगर आप हमारे चैनल पर नए है तो चैनल को प्लीज सबसक्राइब किये बगर मत जाईए अगर आप बाद में चैनल सर्च करेंगे तो आपको नहीं मिलेंगा इसलिए अभी सबसक्राइब कर ताके नहीं आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुचे हम बिलेंगे नेक्स्ट चैप्टर के कुश्चन के साथ वाटर सेफ और ड्रिंकिंग तब तक के लिए अल्ला हाफीज थैंक्स फॉर वाचिंग